Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज के वीडियो में मैं आपके साथ जशन के Winter Hair Care Routine की वीडियो शेयर करूंगी। जशन को मैंने किया Heavy Hair Oiling। विंटर में मैं उसके Heavy Hair Oiling ही करती हूँ। तो आज की वीडियो में फुल डिटेल वीडियो आपके साथ शेयर करूँगी, रिव्यू प्लस डेमो। तो गाइज़, मैंने ऑयलिंग किया आंवला हेयर ऑयल के साथ, जिसका मैं रिव्यू प्लस डेमो दोनों आपके साथ शेयर करूंगी। Winter routine है जशन की। होप गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो गाइज़, आज मैंने जशन के ऑयलिंग की है डाबर आंवला ऑयल के साथ। बहुत ही अच्छा वाला ऑयल है। ईज़िली आप लोकल मार्केट स्टोर में इसकी छोटी पैकेजिंग, बड़ी पैकेजिंग बाय कर सकते हैं, ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल वाला ऑयल है। आप चाहे तो इसकी टेन रुपीज़ की छोटी बॉटल आती है, वो भी आप अगर आप फर्स्ट टाइम ट्राई करके देखना चाहते हैं तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल और इसके रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। विंटर एंड समर दोनों में आप इसे यूज़ कर सकते हैं, दोनों में ही इसके रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तो जशन के बाल काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग है, काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं। तो जशन को मैं आंवला ऑयल भी यूज़ करती हूँ, इससे भी उसके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहते हैं, स्ट्रॉन्ग रहते हैं। तो गाइज़, अब मैं आपके साथ इसका फुल डेमो शेयर करूँगी। तो देखिए गाइज़, जशन के कर रही हूँ मैं ऑयलिंग। जशन को मैंने करवाया था हेयर वॉश और आफ्टर हेयर वॉश मैंने उसके बालों को नेचुरली एयर ड्राई होने दिया। एयर ड्राई होने के बाद अब मैं उसके ऑयलिंग कर रही हूँ डाबर आंवला ऑयल के साथ। ये ऑयल बिल्कुल भी चिपचिप नहीं करता है। बहुत ही इसकी जो स्मेल है ना वो काफ़ी ज़्यादा लाइट है। बहुत इसकी स्मेल ऐसे नहीं है कि लगाने से आपको बहुत ज़्यादा इसकी स्मेल चढ़ रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है। काफ़ी लाइट वाला ऑयल है, बिल्कुल भी चिपचिप नहीं करता है। तो जशन के बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं, काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग उसके बाल है। तो उसके बालों पर मुझे Heavy Hair Oiling ही करनी पड़ती है विंटर्स में तो खासकर, क्योंकि विंटर में मैं उसे वीक में एक बार ही हेयर वॉश करवाती हूँ। गाइस, जशन के बाल काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग है, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी हेल्दी बाल हैं। उसका कारण यही है कि जो उसकी हेयर केयर रूटीन है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, जिस वजह से उसके बाल इतने ज़्यादा हेल्दी हैं। उसके बालों का हम बहुत ही अच्छी तरह से ध्यान रखते हैं। हेयर वॉश टाइम पर करवाना, ऑयलिंग करनी, ब्रेड बनाकर रखना, जूड़ा करके रखना, जिससे कि उसके बाल इतने ज़्यादा हेल्दी हुए हैं। आप काफ़ी टाइम से जशन की वीडियोज़ देख रहे हैं, आप सबको पता है कि उसके बालों की लेंथ कितनी ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है। हेयर फॉल की प्रॉब्लम उसे बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी उसके हेयर फॉल नहीं होता है। मैं कोई भी कंडीशनर या सीरम का यूज़ उसके बालों पर नहीं करती हूँ, सिर्फ आयुर शैम्पू का यूज़ करती हूँ। इसके अलावा मस्टर्ड ऑयल और आंवला ऑयल, ये दो ऑयल है, या फिर कोकोनट ऑयल, इन ऑयल से मैं उसकी ऑयलिंग करती हूँ। ज़्यादातर मैं मस्टर्ड ऑयल ही उसके बालों पर यूज़ करती हूँ। कोई भी रेमेडी, कोई भी पैक मैं उसके बालों पर नहीं लगाती हूँ।
सिर्फ अच्छी केयर करने से ही हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हो सकते हैं। विंटर्स में भी हमें अपने बालों का बहुत ज़्यादा ख्यास, ख़ास ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि विंटर्स में तो हम बालों को कवर करके रख सकते हैं, कैप वेयर कर सकते हैं। गर्मियों में तो स्वेटिंग की प्रॉब्लम होती है, जिस वजह से हम बालों को कवर नहीं कर पाते हैं या फिर ज़्यादा हैवी हेयर ऑयलिंग नहीं कर पाते हैं। बट विंटर्स में आप अपने बालों की अच्छी केयर कर सकते हैं। आप चाहे तो ऑयलिंग कर लें, फिर ब्रेड बना लें, कैप वेयर कर लें, इससे आपकी लुक भी बड़ी अच्छी रहेगी और आपके बालों की जो केयर है ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। अगर हम बालों पर ऑयलिंग ना करें तो हमें हेयर फॉल की प्रॉब्लम स्टार्ट हो सकती है। हेयर फॉल अगर एक बार होना शुरू हो जाए तो उसे रोकना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, इसीलिए अपने बालों की अच्छी केयर करें। विंटर्स में कई लोगों को डैंड्रफ की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो ऐसे में आप दही का यूज़ कर सकते हैं। दही को अच्छी तरह से स्कैल्प पर लगाइए, थर्टी मिनट्स के लिए लगा रहने दें, उसके बाद हेयर वॉश कर लीजिए। इससे आपके डैंड्रफ की प्रॉब्लम भी ख़त्म होगी। डैंड्रफ की प्रॉब्लम ऑयलिंग से भी ख़त्म हो जाती है। अगर आप हर रोज़ ऑयलिंग करेंगे, टाइम पर ऑयलिंग करेंगे, अपने बालों को बहुत ज़्यादा गंदा नहीं रखेंगे, बिल्कुल नीट एंड क्लीन अपने बालों को रखेंगे, तो आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगी। तो देखिए, जशन के ऑयलिंग करने के बाद अब मैं टैंगल्स को अच्छी तरह से रिमूव कर रही हूँ। जशन के बालों में बहुत ही ज़्यादा टैंगल्स हैं, क्योंकि उसके बालों को एयर ड्राई होने में कम से कम तीन से चार घंटे लग जाते हैं, जिसमें टैंगल्स बहुत ज़्यादा पड़ जाते हैं बालों पर। कम से कम हाफ एन आवर तो मुझे उसके बालों में से टैंगल्स को रिमूव करने में लग ही जाता है। आप उसके बालों में शाइन देख सकते हैं कि बालों में शाइन कितनी ज़्यादा अच्छी है। मैंने काफ़ी ज़्यादा ऑयल उसके बालों पर लगाया है। तो टैंगल्स अभी भी सारे बालों में से अच्छी तरह से नहीं निकले हैं, धीरे धीरे मैं टैंगल्स को निकाल रही हूँ। जशन को टैंगल्स रिमूव करते टाइम भी हेयर फॉल बिल्कुल भी नहीं होता है, बट उसके टैंगल्स बहुत ज़्यादा होते हैं उसके बालों पर। तो अगर आप भी जशन की तरह लॉन्ग स्ट्रॉन्ग हेल्दी बाल पाना चाहते हैं तो उसका एक ही उपाय है कि आप अपने बालों की अच्छी केयर करें, रूटीन अपने बालों की बना लें कि हमें अपने बालों में वीक में दो बार ऑयलिंग ज़रूर करनी है, हेयर वॉश टाइम पर करना है, ब्रेड बनाकर रखनी है, बालों को ड्राई नहीं रखना, रफ़ नहीं रखना है, रूखा सूखा नहीं रखना है। आप चाहे तो रिबन वेयर करके रख सकते हैं, परांदी वेयर करके रख सकते हैं, उससे भी बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हो जाते हैं और हेयर फॉल भी कम होता है। तो देखिए गाइज़, इस तरह से मैंने उसके सारे टैंगल्स को रिमूव कर दिया। अब मैं अच्छी तरह से उसके बालों पर कॉम्बिंग कर रही हूँ। इसके बाद मुझे जशन के जूड़ा करना है, क्योंकि जशन एक सिख बॉय है और रूटीन में वो जूड़ा करके ही रखता है। घर पर कभी भी मैंने उसके ब्रेड नहीं की है, कोई हेयर स्टाइल नहीं किया है। तो देखिए, अब सारे बाल मैंने आगे की तरफ कर लिए हैं। जब मैं बालों को आगे की तरफ करती हूँ तो टैंगल्स फिर से थोड़े बहुत पड़ जाते हैं। तो अच्छी तरह से टैंगल्स रिमूव करने के बाद मुझे उसके जूड़ा करना है। जशन रूटीन में जूड़ा करके ही रखता है। इसके बाद मुझे उसे पटका वेयर करना है।
आप उसकी, उसके बालों की लेंथ देख सकते हैं, उसकी ब्रेड देखना, इतनी मोटी उसकी ब्रेड होगी कि मतलब उसके बाल तो बिल्कुल हाथों में ही नहीं आते हैं, इतने ज़्यादा हैवी उसके बाल हैं। बालों की लेंथ बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही है, आगे से उसके बाल और भी ज़्यादा लंबे हो गए हैं। आप चाहे तो आप अपने बालों को इतना सुंदर, इतना लंबा बना सकती हैं, सिर्फ आपको अपने बालों की अच्छी वाली केयर करनी है। ज़रूरी नहीं है कि मार्केट में जो महंगे ऑयल सीरम का यूज़ करने से ही हमारे बाल अच्छे हो सकते हैं। घर पर अपनी किचन से ही आप मस्टर्ड ऑयल का, आंवला ऑयल का यूज़ करके अपने बालों को काफ़ी हेल्दी बना सकते हैं। तो देखिए सभी टैंगल्स को रिमूव करने के बाद अब मैं उसकी ब्रेड बना रही हूँ। मुझे जशन के जूड़ा करना है। आप उसकी ब्रेड की लुक देख सकते हैं कि उसकी ब्रेड कितनी ज़्यादा हैवी है, कितनी हेल्दी उसकी ब्रेड है। गाइस आप जब भी ऑयलिंग करते हैं तो ब्रेड बनाकर ही रखिए। ऑयलिंग करने का फ़ायदा या तभी है जब हम अपने बालों को अच्छी तरह से कवर कर लें। ऑयलिंग करने के बाद अगर हम बालों को ओपन छोड़ देंगे तो भी हमें ऑयलिंग का इतना फ़ायदा नहीं होगा। इसीलिए जब भी आप ऑयलिंग करते हैं तो अपने बालों को कवर करके रखें। लूज़ ब्रेड बना सकते हैं आप। इस तरह से आप ब्रेड बनाकर रख लीजिए, अगले दिन हेयर वॉश कर लीजिए, फिर भी आपको ऑयलिंग के बड़े अच्छे फ़ायदे देखने को मिलेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने जशन के ब्रेड बनाई है, अब मुझे उसके जूड़ा करना है। रूटीन में जशन जूड़ा करके ही रखता है, कभी भी घर पर हमने उसकी कोई भी हेयर स्टाइल नहीं की है, ना ही हमने कभी उसके ब्रेड बनाई है। होप गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए thank you, bye.